हाई एव्रिवान वेल्कम बैक तो मारी चैनल स्टे हल्डी मैं हूना बनीता और आज मैं अपना फेविर स्कीन एंड है कर प्रॉडर्स आपके साथ शेयर करने वाली हूं यह जितना प्रॉडर्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी यह मैं काफी टाइम से यूज़ कर रही हूं तो मैं इसके बारे में बहुत अच्छ से रीविव देने जाली हूं इसको मैं चार साल से यूज़ कर रही हूं यह मुझे बहुत पसंद है इसका टेक्चर थोड़ा सा स्टिकी लग सकता है आपको मैं रात को सोने से पहले लगाती हूं दिल में ना लगाय तो बैतर है और यह आपके स्कीन पे एक ब्राइटनेस लाएगा आपके स्कीन को ब्ल करता है तो यह मुझे बहुत पसंद है निक्सी से वुष शैंपू यह 100 अमिल का बोटल है और इसका प्राइस है 211 और यह बहुत अच्छी से हैफ़ाल कंट्रोल करता है इसको मैं तीन साल से यूज़ कर रही हूं इसका यूज़ करने का प्रोसेस यह है आप बालो में इसक क्योंकि बहुत अच्छी से यह है फॉल कंट्रोल करता है है फॉल का प्रोब्लम जादा मुझे परशन करता है तो यह मैं यूज़ करती हूं है फॉल कंट्रोल करने के लिए और अगर मेरा बाल जादा ड्राइ लगे तो मैं ट्रेस्मी का यह स्मूद अन शाइन कंडिशनर कर ली कि यह बहुत अच्छा से कंडिशन करता है मेरे बालों को नेक्स्ट इज ट्रेस्मी का केरेटेन स्मूद शैंपू यह मैं डिवरिंग प्रेगनंसी यूज़ कर ली थी यह उस टाइम मैं सेबोवाश यूज़ नहीं कर सकती थी तो यह शांपू मैं चूज़ की यह ब यह कम करता है खादी ग्लोबल का डेड ओनियन ओयल यह यह बहुत पसंद है और इसका टेक्च्चर बहुत लाइट है यह आप सर पे लगाएंगे तो आपको बिल्कुल स्टिकी स्टिकी नहीं लगेगा इसका यह थोड़ा पॉशली है 1145 का आएगा लेकिन यह जब मैं खरी करता है और इसको मैं हफ्ते में एक बार लगा लेती हूँ यह बहुत अच्छा है यह 99% pure aloe vera है no paraben, silicon, mineral, oil, color, synthetic fragrance इसको बिल्कुल भी कोई भी fragrance नहीं है यह बहुत अच्छा है इसको भी मैं बालो के लिए यूज करती हूँ बालो में शैंपू करने के बाद मैं यह लगा लेती हूँ अलवेडा बहुत अच्छा होता है आपके बालो के लिए तो मैं aloe vera क science का this tea tree oil इसका packaging बहुत क्यूट है उपर लिखा हुआ है I'm home honey और यह ऐसे आता है इसको भी मैं बालो के लिए यूज करती हूँ कभी कभी तेस पर लगा लेती हूँ लेकिन यह बालो के लिए बहुत अच्छा होता है मैं कोई भी hair oil के साथ जैसे कि मैं onion hair oil यूज करती हूँ उसके साथ 3-4 drop मैं tea tree oil लेके बालो में massage कर लेती हूँ और यह भी बहुत अच्छे से hair fall control करता है इसका fragrance थोड़ा सा strong है तो इसके लिए थोड़ा सा आपको irritation हो सकता है लेकिन ज्यादा देर तक इसका fragrance नहीं रहता है तो यह इसका benefit है next is Innisfree का यह scrub Innisfree Giju volcanic pore scrub foam इसके बारे में मैं पहले भी review दे चुकी हूँ scrub के बारे में और इसका texture बहुत thin and fine है तो यह आपके face पे बिल्कुल pressure clear नहीं करेगा और especially acne prone skin के लिए यह perfect है इसको मैं फिलहाल तीन-चार महिने से यूज़ कर जीओ और इसका price है 500 something मैं description box में साड़ा link दे दूँगी next product is Sapphire Naturals का यह cleansing milk, cucumber cleansing milk है यह बहुत अच्छा लगता है मुझे यह कहीं भी मैं carry करती हूँ 170 रूपिस का है और 100 ml का bottle है यह बहुत जल्दी make-up remove कर देता है और इसका fragrance मुझे बहुत अच्छा लगता है okay guys so यह रहा मेरा fabric skin and hair care products so I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगे अगर अच्छा लगेगा तो मेरा वीडियो like जरूर करना और मेरे चैनल को subscribe जरूर करना so आज के लिए bye bye stay healthy